हाँ जी भाई, सबसे पहले वीडियो को क्लिक करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हूं आपका भाई मनोज चौहान और आप देख रहे हैं bolt meri jaan. तो सबसे पहले तो दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को और आपके परिवार वालों को भी। अच्छे से ये दिवाली बनाना, सुख शांति से रहे आपकी दिवाली, मेरी यही प्रेयर है गॉड से भी और आप सबसे भी। तो दिवाली के लिए आज हम छोटा सा एक व्लॉग तैयार करने वाले हैं जो कि हमारे खुद के ही घर के पास होने वाला है, घर में ही होने वाला है। यानी कि अभी हम ऊपर चलेंगे, बोल्ट से भी मिलाएंगे आपको, अपना बेटा ऊपर बैठा है। तो भाई हम चलते हैं अब ऊपर। और ये हमारा छोटा सा प्यारा सा घर है, आप देख ही सकते हो। थोड़ी हमने मेहनत की हुई है डेकोरेशन पे। ये अपनी बुलेट है और बुलेट के ऊपर बोल्ट है, तो आप देख ही सकते हो। ये सिर्फ एक प्यार के लिए ही है, बाकी आप इसको ये ना लेना कि भाई आपने नंबर नहीं लिखवा रखे। ये मेरी गाड़ी है जो कैंपस के लिए है सिर्फ, मैं बाहर इसको लेके नहीं जाता हूँ, बाहर के लिए दूसरी बाइक है। ये है अपना घर, देखिए आप, आगे डेकोरेशन थोड़ी सी हो रही है, बाकी कल होएंगी। ये हमारा बेटा पहले ही आ गया आप सबका स्वागत करने के लिए। तो भाई आज की वीडियो एक रिएक्शन के ऊपर होने वाली है। जैसे कि हमारे बाहर जो स्ट्रीट डॉग है, तो उनके सामने या आप उनके आसपास बम बजाते हो तो उनका क्या रिएक्शन होता है, मैं अपने बोल्ट के ऊपर एक आपको छोटा एक्सपेरिमेंट करके दिखाने वाला हूँ। तो प्लीज़ देखना, ये वीडियो एक्सपेरिमेंट के ऊपर होएगी, जो मेन है दिवाली के बम पटाखों का होता है। तो अब आगे आप देखना कि हम बम बजाएंगे बोल्ट के पास और बोल्ट का क्या रिएक्शन होता है, ये चेक करना आप। तो जो अदर स्ट्रीट डॉग है जैसे, उनका भी शायद इसी तरह से रिएक्शन हो या कुछ ज़्यादा ही उनको परेशानी होती हो, तो वो नोट करना आप मेरे भाई। ये बोल्ट अपना देख सकते हो आप, बैठा है आराम से, इसने मुंह में बॉल पकड़ी हुई है इसलिए ये देख रहा है। इसकी आंखें देखो बटन जैसी। अब देखो भाई हम करेंगे क्या, जैसे यहाँ दीवार पे या कहीं साइड में, बोल्ट तो जैसे अपनी खाट पे बैठा ही है, तो हम दीवार पे या साइड में कहीं पे बम बजाएंगे और देखेंगे कि बोल्ट उस बम से क्या करता है, भौंकता है या उसको काटने की कोशिश करता है। बाकी देखो एक बात और मैं बता देता हूँ अपनी तरफ से, जैसे आपने बम बजा दिया बाय चांस और वो बजा नहीं, थोड़ा टाइम ले रहा है, ठीक है, और उसी बीच में कोई डॉग आ गया और वो बम के पास चला गया, तो वो तो उसको नुकसान कर देगा ना बम जो होगा। तो थोड़ा आप केयरफुली करना प्लीज़, आप सभी से हाथ जोड़ के मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। तो प्लीज़ अपने छोटा भाई बड़ा भाई जैसे भी समझ के इस बात को थोड़ा मान लेना यार। और बाकी हम दिखाते हैं अभी आप हमारे जो अपना बेटा है ये बोल्ट, इसका क्या रिएक्शन रहने वाला है, क्यों बोल्ट? तो भाई जैसे कि अभी हमने बात की थी कि बम के रिएक्शन के ऊपर शूट करने वाले हैं, तो भाई ये आप देख सकते हो बम है और बोल्ट की दूरी देख सकते हो। यहाँ पे बजाने वाला हूँ मैं इस बम को, और एक आप डिस्टेंस ज़रूर रखना, आपके पास dog है, एनिमल, काउ, बफेलो, जो भी एनिमल है आपके पास, तो उन सबसे ही दूर बजाना, क्योंकि इनको डर लगता है, क्योंकि ये इनको पता नहीं है ना। जैसे हम इंसान हैं, एक इंसान का उस साइड मुंह है और आप उसके पीछे बम बजा दोगे तो वो भी डर जाएगा। तो इनको तो बिल्कुल भी नहीं पता कि ये बम बज रहा है या क्या हो रहा है, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान रखना। बाकी अब हम शूट के लिए एक ही एक्सपेरिमेंट करेंगे। बाकी मेरी दो दिवाली हो चुकी है, bolt के सामने आज तक मैंने बम नहीं बजाया, क्योंकि अब थोड़े हम बड़े भी हो गए हैं, मैच्योर हो चुके हैं, तो ये पोल्यूशन के ही एक कारण है जो बम वगैरह है। इससे अच्छा आप किसी जो ज़रूरतमंद इंसान है उसको अब सर्दी आने वाली है, कंबल दे सकते हो गिफ्ट में, या उनको और कुछ स्वेटर वगैरह। इस चीज़ में पैसे हम सोचते हैं कि अच्छी जगह इन्वेस्ट करें हम पैसों को। तो ये सिर्फ एक आपके लिए जो कि दीपावली भी है और एक रिएक्शन भी शूट हो जाएगा, ताकि मेरी वीडियो से मेरे कुछ भाइयों को सलाह मिले कि आपका बड़ा भाई छोटा भाई मानो, जो भी मान रहे हो आप मुझे, तो वो अच्छी राय दे रहा है आपको, तो प्लीज़ चेक it. तो भाई चेक it. तो भाई बम बजने वाला है और मैं bolt के पास आके यहाँ बैठ चुका हूँ, आप देख ही सकते हो। और बम हमारा वहाँ पे रखा है और अब bolt का रिएक्शन शूट करते हैं। ये वाला भी नहीं बजाया भाई। एक आपने जो ये बम बेचने वाले भाई है ना, इन दुकानदारों से एक वो है भाई, मेरी रिक्वेस्ट मान लो या धमकी मान लो, तो हमने ऐसे फद्दू बम दिए है <laughs> एक डब्बी खत्म कर ली, बम नहीं बजे है ये भाई। और मेला लगा ना वहाँ बारह सेक्टर में था, वहाँ तो ले आया था मैं ये एक डिब्बी। Bolt भी खेल देख रहा है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। भाई bolt डर के भाग गया जैसे ही बम बजा। जैसे ही भाई बम बजाना, bolt यहाँ पे बैठा था, पहले तो ये एकदम खड़ा हुआ, इसको लगा ये क्या हुआ, और फिर ये एकदम भाग के उस साइड चला गया, ताकि पता नहीं इसको फर्स्ट टाइम इसने ऐसा एक रिएक्शन अपने सामने देखा है कि जो बम कैसे बजता है, ठीक है। तो अब मेरी आपसे, आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि भाई थोड़ा केयरफुली करना, जो भी आप अपना दिवाली सेलिब्रेट कर रहे हो तो वो आप जैसे मर्जी करिए, कोई दिक्कत नहीं है। अपनी खुशी बम बजाने में है बम बजाइए, किसी को कंबल या स्वेटर गिफ्ट करने में है तो वो करिए, पर थोड़ा केयरफुली, क्योंकि त्यौहार का टाइम है, सबको जल्दी होती है घर जाने की, तो आप आराम से और प्यार से करिए ताकि आपका भी कोई इंतज़ार कर रहा है घर पे और भी है जो अपने सामने वाला। प्लीज़ लड़ाई दंगा जो होता है उसको अवॉइड करना, क्योंकि ये हमारा एक हिंदुस्तान का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है। श्री राम जी आए थे वनवास काट के, और अपना दीपक जलाइए, जो हमारे दिए होते हैं उन दियों का प्रयोग करिए। बाकी चाइनीज़ तो बंद हो ही चुका है। तो इसी तरह दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं फिर से मैं एक और बार देता हूं आपको। और मैं हूं आपका भाई मनोज चौहान, आप देख रहे थे bolt meri jaan। शुक्रिया, thank you.